Welcome all. Majestic Garbhsanskar द्वारा आयोजित इस 6 दिन के वर्कशॉप की श्रृंखला में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज का जो पांचवा दिन है वो बहुत महत्वपूर्ण इम्पोर्टेंट दिन है, क्योंकि आज के दिन हम गर्भ संस्कार के मुख्य विभाग को, मतलब कि प्रैक्टिकली जो एक्टिविटीज हमें परफॉर्म करनी है उन एक्टिविटीज को समझने वाले हैं, उनके बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। तो सभी बिल्कुल अलर्ट हो जाइएगा, एकदम रेडी हो जाइएगा, क्योंकि आज के सेशन को आपको अपनी pregnancy के पूरे 9 महीने अच्छी तरीके से याद रखना है, इसे प्रॉपरली फॉलो करना है, तभी हम गर्भ संस्कार को सही मायने में फॉलो कर पाएंगे। और आज हम इस बात को और ज्यादा परफेक्ट तरीके से समझ रहे हैं। आपको मेरी आवाज आ रही है? या ओके, एवरीथिंग is fine. तो आज हम आपको ये सारी एक्टिविटीज आप घर बैठे कैसे कर सकते हैं वो महत्वपूर्ण बात भी सिखाने वाले हैं, ताकि ऐसा ना हो कि हर बार आपको वर्कशॉप या किसी ट्रेनर की ही रिक्वायरमेंट हो, आप खुद भी गर्भ संस्कार का पालन कर सके। इस तरह से हम इस पूरी टॉपिक को, इस पूरे सब्जेक्ट को आपके संग डिस्कस करने वाले हैं। तो कुर्सी की पेटी बांध लीजिए, एक बड़ी सी प्यारी सी स्माइल होनी चाहिए आप सभी के चेहरे पे, क्योंकि स्माइल baby को भी बहुत पसंद है और आपकी स्माइल को देखकर, आपकी स्माइल को महसूस कर कर आपका baby भी मुस्कुराता रहता है। सबसे पहला सवाल जो मैं आप सभी को पूछना चाहूंगा वो ये है कि हमने कल आपको 12 एक्टिविटीज क्या क्या है वो डिसाइड ढूंढकर उनका नाम लिखकर शेयर करने के लिए कहा था। बहुत सारे फ्रेंड्स के रिप्लाई आए, क्योंकि लाइव तो सेशन बहुत लोग देख ही रहे हैं, सेशन खत्म होने के बाद उसके रिकॉर्डेड वीडियोस और साथ ही साथ रात को यूट्यूब पर जब इसका रिपीट टेलीकास्ट किया जाता है तब भी बहुत बड़ी संख्या में हमारे साथ सारे यूजर्स जुड़ रहे हैं, प्रेग्नेंट कपल्स जुड़ रहे हैं। तो आप लोगों ने कौन कौन सी 12 एक्टिविटीज आइडेंटिफाई की एप्लीकेशन में से, हम उनका नाम जानना चाहते हैं। तो चलिए आप फटाफट से अपने आंसर चैट बॉक्स में लिखकर भेजना शुरू कर दीजिए कि कौन कौन सी ऐसी एक्टिविटीज हैं जो आपने, शायद कुछ टेक्निकल क्वेरी की वजह से कनेक्शन थोड़ी देर के लिए चला गया था, पर यस आप सभी के रिप्लाई बिल्कुल आ रहे हैं परफेक्ट तरीके से। आज की कहानी, prayers, yoga, diet, yes, prayer, shlok, story, यस, अभी आप सभी को आवाज आ रही होगी एंड आप लोग सुन भी पा रहे हैं, राइट? यस, अगर आप अभी सुन पा रहे हैं तो आप चैट बॉक्स में फटाफट से यस लिखकर भेज दीजिएगा। यस, shloksakhi, प्रेयर, yoga, garbhsamvad, एग्जैक्टली यही सारी एक्टिविटीज हैं। तो ये एक्टिविटीज pregnancy के समय क्यों करनी इतनी इंपॉर्टेंट है, इस बात को हम समझते हैं पहले कि गर्भ संस्कार का पालन कितना महत्वपूर्ण है। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि खाना खाना बहुत जरूरी है, राइट? अगर pregnancy के दरमियान, वैसे तो पूरी लाइफ में खाना खाना बहुत इंपॉर्टेंट है, दिन में 2 या 3 बार जब तक हम कुछ पेट में डालते नहीं है तब तक हमारा इंजन काम नहीं करता। पर pregnancy के दरमियान फूड और ज्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि होने वाले बच्चे को और माता को दोनों की सेहत के लिए ये बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा बनता है। ठीक उसी तरह गर्भ संस्कार भी खाने जितना इंपॉर्टेंट है। अगर आप भोजन सप्ताह में एक बार या 2 बार लोगे तो चलेगा, सप्ताह में 1 या 2 बार तो बहुत बड़ी बात है। मैं ये कहूं कि अगर पूरे दिन में सिर्फ एक ही बार खाना खाना है तो क्या शरीर ढंग से चल पाएगा? नहीं, not possible. ठीक उसी तरह गर्भ संस्कार भी मेंटल diet है, हमारे मन का खाना है, हमारे विचारों का खाना है, हमारी समझदारी का भोजन है, और इसके द्वारा गर्भ में पल रहे बच्चे का ओवरऑल डेवलपमेंट होने वाला है। इसीलिए गर्भ संस्कार भी खाने जितना, भोजन जितना आवश्यक है, और इसे हमें दिन में अलग अलग समय पर अलग अलग रेसिपीज के थ्रू लेना है। तो वो अलग अलग तरीका, अलग अलग समय या अलग अलग रेसिपीज कौन कौन सी है, तो yoga, मेडिटेशन, प्राणायाम, ये सारी एक्टिविटीज हमें pregnancy के दरमियान करनी है। garbhsamvad करना है, अच्छी अच्छी कहानियां पढ़नी है। कहानियों के द्वारा बच्चे के अंदर मोरल values हम ला सकते हैं, बच्चे के अंदर अच्छे संस्कारों का सिंचन कर सकते हैं, अच्छी आदतें उसे सिखा सकते हैं। चौथी एक्टिविटी है राइट ब्रेन डेवलपमेंट एक्टिविटी, मतलब के अलग अलग प्रकार के पजल सॉल्व करिए, सुडोकू करिए, राइट? जैसे कि हमने डे फर्स्ट पर किया था, लेफ्ट ब्रेन डेवलपमेंट के लिए और राइट ब्रेन डेवलपमेंट के लिए अलग अलग प्रकार की जो एक्टिविटीज की थी, उनमें से पजल्स वगैरह तो हो गया लेफ्ट ब्रेन के लिए, और आर्ट, म्यूजिक, एक्टिंग, ये सारे सब्जेक्ट हैं वो राइट ब्रेन डेवलपमेंट के लिए हैं। तो इन दोनों प्रकार की एक्टिविटीज हमें pregnancy के दरमियान करनी है। प्रेयर्स बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा है, भगवान को प्रार्थना करनी है होने वाले बच्चे की रक्षा के लिए।
माता की रक्षा के लिए और भगवान जैसे श्रेष्ठ गुणों वाली संतान हमारे गर्भ में आए, इस विचार के साथ भी हमें प्रार्थना करनी है। यस, आज जब बहुत स्पेशल दिन होता है ना, तब छोटे छोटे विघ्न जरूर आते हैं, राइट? तो आज भी थोड़े थोड़े विघ्न इस तरह से आ रहे हैं, पर don't worry, हम कनेक्टेड हैं कॉन्स्टेंटली और कोई भी इसमें रुकावट नहीं आने देंगे। बायो प्रेयर हमने लास्ट डिस्कस किया था, राइट? प्रेयर पर हम, मेरी आवाज आपको आनी बिल्कुल रुक गई थी, तो प्रेयर को हम एक बार वापस रिपीट करता हूं। भगवान को हमें प्रार्थना करनी है कि गर्भ में पल रहा बच्चा सुरक्षित रहे, होने वाली माता का स्वास्थ्य भी अच्छा रहे और भगवान जैसे दिव्य गुणों वाली संतान हमारे अंदर पधारे, ऐसी प्रार्थना हमें pregnancy के दरमियान रोज करनी है। इसके अलावा बायोग्राफी का पठन करना है, बायोग्राफी के किस्से पढ़ने हैं। जब भी हम किसी महान पुरुष के जीवन को देखते हैं, उनके जीवन की घटनाओं को पढ़ते हैं, उनके बारे में सुनते हैं, तो हमें एक अच्छा एक्सपीरियंस मिलता है, राइट? एक समझदार इंसान यही वही होता है जो किसी के एक्सपीरियंस से सीख ले, राइट? ना कि खुद ठोकर खाकर सीखने की कोशिश करे। तो बायोग्राफी भी एक बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा है कि pregnancy के दरमियान हम अच्छी अच्छी स्टोरीज, अच्छी अच्छी कहानियां बायोग्राफी में से पढ़ें, राइट? पूरी बायोग्राफी पढ़ना शायद इतना मुश्किल लगे, इतना आसान ना हो, क्योंकि बड़े बड़े वॉल्यूम्स होते हैं बायोग्राफी में, पर बायोग्राफी में से अच्छे अच्छे किस्से निकालकर हम जरूर पढ़ सकते हैं और जिनसे बहुत पावरफुल बेनिफिट मिल सकता है। एक और इंपॉर्टेंट हिस्सा है diet एंड रेसिपी, क्या खाना क्या नहीं खाना, इस बारे में तो वैसे भी हर एक प्रेग्नेंट mother बहुत अलर्ट होती है, राइट? तो ये भी एक महत्वपूर्ण हिस्सा है, इसे हम थोड़ा विस्तार में आगे और सीखने वाले हैं। और जरूरी एक प्रोग्राम है जिसे हम कहेंगे श्लोक, साखी, छंद, दूहे, इन सब चीजों को पढ़ना। इन सब चीजों से बहुत सारे फायदे होते हैं। पहला फायदा, संस्कृत भाषा के श्लोक जो कि बड़े पावरफुल होते हैं भाषा के माध्यम से भी और संस्कार और सीख के माध्यम से भी, राइट? अब संस्कृत भाषा जो है वो भाषा विश्व की सर्वश्रेष्ठ सर्वप्रथम भाषा है। अगर संस्कृत भाषा हम गर्भ से ही बच्चे को सुनाना शुरू कर देते हैं ना, तो होने वाले बच्चे का वोकेबलरी पावरफुल बनता है, भाषा को लेकर उसकी कैपेसिटी अच्छी बनती है, भाषा सीखने की उसकी क्षमता बढ़ती है। तो इसलिए संस्कृत के श्लोक pregnancy के दरमियान सुनने चाहिए, पर सिर्फ सुनने से काम नहीं चलेगा, उसके अर्थ भी समझ में आने चाहिए, राइट? अगर अर्थ नहीं समझ में आएंगे और खाली खाली श्लोक सुन सुन करेंगे तो कोई फायदा होने वाला नहीं है। क्यों फायदा नहीं होने वाला? क्योंकि पहले के समय में लोग संस्कृत भाषा जानते थे, इसलिए संस्कृत में श्लोकों की रचना होती थी, सारी बातें संस्कृत में सिखाई जाती थी। पर अब तो हम संस्कृत नहीं जानते, तो संस्कृत भाषा सीखने से जो मतलब संस्कृत भाषा के श्लोक सुनने से म्यूजिक का जो इम्पैक्ट पड़ने वाला है वो बेनिफिट होगा, पर अर्थ नहीं समझ में आएंगे तो आधा काम होगा। तो अर्थ समझना भी बहुत जरूरी है। इसके अलावा साखी, छंद, दोहे, रहीम के दोहे, कबीर के दोहे, तुलसीदास जी के दोहे, इन सब चीजों को भी pregnancy के दरमियान सुनना चाहिए, कंठस्थ करना चाहिए, जिसके द्वारा कुछ अच्छे अच्छे मोरल values हमें मिलते हैं, सत्संग के गुण हमारे अंदर आते हैं। इसके अलावा वीडियो एंड म्यूजिक की एक्टिविटी, अच्छे अच्छे वीडियोस देखने चाहिए, pregnancy रिलेटेड अच्छे अच्छे म्यूजिक ट्रैक सुनने चाहिए। हमारे जो क्लासिकल म्यूजिक के डिफरेंट डिफरेंट ट्रैक्स हैं, अलग अलग प्रकार के राग हैं, उन्हें भी हमें pregnancy के दरमियान सुनना चाहिए। इसकी भी एक मैजिकल इफेक्ट होती है माता पर भी और गर्भ में पल रहे बच्चे पर भी। और 11वीं एक्टिविटी है सत्संग। यहाँ पर गलती से ब्रेन एक्टिविटी लिखना आ गया है, पर यह है सत्संग। सत्संग एक्टिविटी के अंदर हमें रामायण, भगवत गीता या फिर आप जिस भी धर्म संप्रदाय में मानते हैं उनके अलग अलग जो भी सांप्रदायिक ग्रंथ हैं उन ग्रंथों का पठन करना चाहिए। धार्मिक क्रियाएं जैसे कि मंदिर दर्शन करना, माला जाप करना, डिफरेंट डिफरेंट जो नवधा भक्ति के अलग अलग प्रकार बताए गए हैं, भगवान का श्रृंगार करना, मंत्र जाप करना, ये सारी जो अलग अलग क्रियाएं हैं इनको भी pregnancy के दरमियान प्रैक्टिस करनी चाहिए, भक्ति भाव पूर्वक करनी चाहिए। क्योंकि अगर हम आस्तिकता, एक सत्संग का वातावरण घर में क्रिएट करेंगे, होने वाले बच्चे में भगवान में श्रद्धा डालेंगे, तो वो जीवन में सुखी आध्यात्मिक भाव से जल्दी हो पाएगा, संतोष की भावना उसके अंदर आएगी। तो ये सारी 11 मुख्य एक्टिविटीज हैं जो हमें pregnancy के दरमियान रोज करनी है। एक बार मिनिमम एक एक्टिविटी करनी है। कोई एक्टिविटी आपको ज्यादा पसंद है उसे ज्यादा करूं और जो कम पसंद है उसे नहीं करूं तो संपूर्ण फायदा नहीं होता, क्योंकि ये सारी activities IQ, EQ, PQ, SQ को ध्यान में रखते हुए हमने डिसाइड की है, एक्सपर्ट्स की टीम ने डिसाइड की है, इसलिए इसकी इंपैक्ट बहुत ज्यादा आती है। तो टोटल ये 11 एक्टिविटीज हैं, इनके थ्रू हमारे 4 क्वोशंट डेवलप होंगे, 5 सेंसेस डेवलप होगी गर्भ में पल रहे बच्चे की। पर अगर हमें इन एक्टिविटीज को प्रॉपर तरीके से करने का मोटिवेशन चाहिए, एक ताकत चाहिए, एक रिमाइंडर सिस्टम चाहिए, तो उसके लिए है 12वीं एक्टिविटी, जिसे हम कहते हैं डियर mom. वो एक्टिविटी क्या है उसे हम आने वाले सेशन में थोड़ी देर के बाद समझेंगे। पर अभी जो सबसे ज्यादा हॉट टॉपिक होता है pregnancy में, yoga एंड diet, इसको लेकर सभी मम्माज इतनी एक्सपर्ट होती है, इतनी अलर्ट होती है। गूगल पर अगर pregnancy के दरमियान मदर्स जो सर्च करती है ना, उस वर्ड को ढूंढा जाए ना, तो 95% से ज्यादा मदर्स yoga और diet पर टेंशन में होती है कि बस मुझे क्या खाना है वो पता चल जाए। पर इन दोनों सब्जेक्ट के अलावा बाकी की 10 एक्टिविटीज ज्यादा महत्वपूर्ण है, ये बात हमें नहीं पता होती, इसलिए हम सिर्फ pregnancy के दरमियान diet और yoga पर ही फोकस करते रह जाते हैं। तो आज आपको पता चला ये बात कि pregnancy के दरमियान टोटल 12 एक्टिविटी करनी है, उसमें सिर्फ 15-20% हिस्सा ही yoga और diet का है, बाकी सारी एक्टिविटीज के द्वारा 75 to 80% development बच्चे का होने वाला है, राइट। तो अब हम प्राणायाम yoga का क्या महत्व है pregnancy के दरमियान, इस बात को समझते हैं। काफी लोग ऐसा कहते हैं कि pregnancy के दरमियान yoga करना कंपलसरी है, इसी से फायदा होगा, ये बहुत महत्वपूर्ण है। तो ये बात सरासर झूठ है। सबसे पहली बात हमें ये समझनी है कि pregnancy के दरमियान अगर आप नॉर्मल pregnancy फेस कर रहे हैं तो ही आपको yoga और प्राणायाम या वॉकिंग वगैरह करना है। अगर कुछ भी कॉम्प्लिकेशन है, डॉक्टर ने आपको बेड रेस्ट कहा है या आराम करने की सलाह दी है, या आपको ये कहा है कि आपको pregnancy के दरमियान कोई एक्स्ट्रा वर्क नहीं करना है, तो आपको yoga की प्रैक्टिस या एक्स्ट्रा वॉकिंग नहीं करना है। फायदा कम होगा, नुकसान ज्यादा हो जाएगा, राइट। सो जब भी आप कोई yoga या प्राणायाम या कोई भी वॉकिंग की एक्सरसाइज करते हैं तो आपको कंपलसरी अपने डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। उनकी परमिशन लेने के बाद ही आपको yoga प्राणायाम करना चाहिए। तो ये थी पहली सलाह। दूसरा इंस्ट्रक्शन ये है कि pregnancy के दरमियान कोई भी वीडियो देखकर, कोई भी XYZ video देखकर आप yoga मत करिए, राइट। वो वीडियो बाबा रामदेव जी का ही क्यों ना हो या शिल्पा शेट्टी का क्यों ना हो, राइट। हम लोग क्या करते हैं, फ्री में हमें कुछ चाहिए होता है, राइट, पैसा खर्च नहीं करना, तो हम गूगल पर जाएंगे और yoga के वीडियोस ढूंढकर yoga करना शुरू कर देंगे। No, big no. Pregnancy के दरमियान जनरल yoga नहीं कर सकते। pregnancy के yoga अलग होते हैं, उनके इंस्ट्रक्शंस अलग होते हैं और वो प्रीनेटल yoga एक्सपर्ट्स ही जानते हैं। बाबा रामदेव जी जानते हैं, पर अगर वो जनरल yoga की प्रैक्टिस करवा रहे हैं तो वो आपके काम का नहीं है। अगर बाबा रामदेव जी भी प्रीनेटल yoga करवा रहे हैं तभी आप उनके yoga करिए, राइट। तो ये बहुत छोटी सी बात है और इस इंस्ट्रक्शन को मैं आपको एक एग्जाम्पल के तौर पर समझाता हूं कि जिससे आपको ये और ज्यादा क्लियर हो जाएगा। नॉर्मल yoga में हमें क्या बताया जाता है, प्राणायाम के लिए श्वास लीजिए, रोक कर रखिए, होल्ड करिए और फिर उसे छोड़िए। pregnancy के दरमियान ऐसा नहीं करना, श्वास लीजिए और तुरंत छोड़ दीजिए, होल्ड नहीं करना है। अब ये कितना छोटा सा इंस्ट्रक्शन है, पर अगर आपने होल्ड कर लिया अनजाने में तो वो baby को नुकसान कर सकता है।
तो ऐसी छोटी छोटी बाबतों का ध्यान, इन चीजों का ध्यान एक नॉर्मल yoga ट्रेनर नहीं रखेगा, क्योंकि उनको प्रीनेटल yoga के बेसिक्स नहीं पता होंगे। अगर उन्होंने प्रीनेटल yoga सीखा है तभी वो ये चीजें आपको बता सकेंगे, राइट। तो हमेशा प्रीनेटल yoga एक्सपर्ट्स के गाइडेंस में ही yoga करिए, और अगर प्रीनेटल yoga के गाइडेंस में आप कर रहे हैं फिर भी डॉक्टर को पूछना कंपलसरी है, डॉक्टर की परमिशन लेना जरूरी है। एक समझदार प्रीनेटल yoga एक्सपर्ट भी आपके डॉक्टर से कंसल्ट किए बगैर डायरेक्ट yoga नहीं करवाता, राइट। अगर जेन्युइन yoga प्रैक्टिशनर है तो वो ये चीज पहले करेंगे, वो चेक करेंगे, आपके रिपोर्ट्स देखेंगे, आपके डॉक्टर से सलाह मशवरा करेंगे, फिर ही आपको करवाएंगे, राइट। तो ये कुछ बेसिक चीजें हैं जो आपको ध्यान रखनी है। पर्टिकुलर जिन प्राणायामों से गर्मी पैदा होती है शरीर में, वैसे प्राणायाम नहीं करने होते हैं। ओम चैंटिंग बहुत जरूरी है। इसके अलावा yoga ट्राइमेस्टर के अनुसार होते हैं। पहले ट्राइमेस्टर में पर्टिकुलर yoga किया जा सकता है, सेकंड में पर्टिकुलर किए जा सकते हैं और थर्ड में कुछ करने होते हैं। हर कोई yoga हर कभी नहीं हो सकता। इन सारी बातों के विस्तृत जानकारी प्रीनेटल yoga एक्सपर्ट्स के गाइडेड वीडियो के साथ हमने एप्लीकेशन के कोर्स में तैयार कर कर रखी हुई है, और वो भी आपके pregnancy के डे के अकॉर्डिंग आपको क्या करना है उतना पर्सनलाइज वे में बताया जाता है, जिसकी बात अभी हम थोड़ी देर में एप्लीकेशन को लाइव देखने वाले हैं, उसका कोर्स समझने वाले हैं, तब करेंगे। अब दूसरा एक हॉट टॉपिक जो प्रेग्नेंट मदर्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, diet. मैं क्या खाऊं कि जिससे मेरा baby तंदुरुस्त बन जाए, मैं क्या खाऊं जिससे मुझे परेशानी कम हो, वगैरह वगैरह वगैरह। तो diet को लेकर हम सभी diet प्लान, diet चार्ट बनवाने के लिए बहुत रेडी होते हैं मानसिक तौर पे, राइट। हम क्यूरियोसिटी इतनी होती है कि हम हर 15वें दिन या 10वें दिन नया diet चार्ट ढूंढ के निकालते हैं इंटरनेट पे से। ज्यादातर मम्माज ऐसा करती रहती है, राइट। तो क्या diet चार्ट बनवाने के बाद वो फॉलो हो पाता है? ये बहुत बड़ा यक्ष प्रश्न है और मुझे आपसे इसका आंसर सुनना है। क्या आप अपना diet चार्ट बनवाने के बाद उसे फॉलो कर पाते हैं? और अगर कर पाते हैं तो कितने घंटे के लिए फॉलो कर पाते हैं? चलिए घंटे थोड़ा कम हो जाएगा, थोड़ा मैं ज्यादा टाइम देता हूं, कितने दिन के लिए कर पाते हैं? 2 दिन, 4 दिन? यस, डॉक्टर सुरभि जी तो कह रही है मैंने कोई चार्ट ही नहीं बनाया। यस, यही सबसे सही तरीका है। diet को लेकर चार्ट पर या इन सब चीजों पर मत टेंशन करिए, क्योंकि जो चीज फॉलो ही नहीं होने वाली है उसके पीछे पैसा क्यों खर्च करना, उसके पीछे टाइम क्यों इन्वेस्ट करना। इसके अलावा एक और पावरफुल बात मैं आपको बताता हूं, क्या diet प्लान के अंदर या diet के लिए क्या खाना, pregnancy में क्या खाने से बेनिफिट हो जाता है, ये सब चीजें जब हम ढूंढते हैं तो क्या मिलता है? एवोकाडो का जूस, ब्रोकोली के पराठे, आलमंड का शरबत बनाकर पीना होता है या हलवा बनाकर खाना होता है? क्या ये सब चीजें आसानी से खा पाते हो, या ये चीजें खाकर और ज्यादा उल्टियां होती है या और जी घबराने लगता है? तो ज्यादातर लोगों को ये सारी चीजें रूटीन में खाने की आदत नहीं है, और pregnancy के समय हम जोर कर कर ये चीजें जब खाने जाते हैं तो काफी लोगों को ज्यादा परेशानी हो जाती है, राइट। तो यहाँ पर एक चीज मैं आप सभी के मन में क्लियर करता हूं कि diet को लेकर जो गलतफहमी है ना, उसे हटाइए। अगर बादाम या एवोकाडो या ब्रोकली को खाने से ही तंदुरुस्त बच्चा पैदा हो सकता है, तो इसका ये मतलब हुआ कि गरीब के घर में तंदुरुस्त बच्चा पैदा ही नहीं होना चाहिए, क्योंकि वो तो ब्रोकली देख भी नहीं पाते, वो तो बादाम ला ही नहीं सकते अपने घरों में, तो उनके घरों में कैसे तंदुरुस्त बच्चे पैदा होते हैं? उल्टा का हमने तो ये नोटिस किया है कि जिनके घर में खाने पीने की सारी सुविधा है ना, वहां पर कमजोर बच्चा पैदा हुआ। प्रेग्नेंट mother ने बादाम खाया भर भर कर, मुट्ठी भर भर कर खाया बादाम, फिर भी बच्चा कमजोर पैदा हुआ। तो क्या साइकोलॉजी है, खाने की इंपैक्ट कहाँ जाती है? तो इस बात को हम समझते हैं इस विचार से कि आप किस थॉट से खाना खाते हैं ना, उसकी इंपैक्ट ज्यादा पड़ती है, ना कि क्या चीज खा रहे हैं उसकी। उस चीज की इंपैक्ट तो पड़ने ही वाली है, पर अगर आप positive विचार से खाते हो तो उस मतलब बादाम के जितना पावरफुल चीज नहीं है अगर आप सिंग खा रहे हो, पर अगर आप positive विचार से सिंग खा रहे हो तो सिंग की इंपैक्ट बादाम से ज्यादा अच्छी होगी। पर बादाम भी अगर आप नेगेटिव विचार से खा रहे हो तो वो बादाम भी सिंग से कम इंपैक्ट करेगा। ये बात diet में सबसे ज्यादा समझने वाली है। इस बात को हमारे बड़े बुजुर्ग कहते भी हैं, पर हम उनकी बातों को काफी बार इग्नोर कर देते हैं। इसीलिए गरीब घर में भी जहां पर खाने पीने के लिए बादाम एफोर्ड नहीं की जाती या एवोकाडो नहीं लाया जा सकता, वहां पर भी तंदुरुस्त बच्चे पैदा होते हैं। एक और सीक्रेट मैं आपको आज बताने जा रहा हूं कि जिसके द्वारा आपका diet प्लान और ज्यादा पावरफुल बन जाएगा। भोजन किस विचार से आप खा रहे हो, उतनी ही पावरफुल इंपैक्ट भोजन किस विचार से बनता है, किस विचार से कमाया जाता है, उसकी भी इंपैक्ट पड़ती है। हमारे बड़े बाहर होटलों में खाना खाने के लिए जो मना करते हैं ना, उसके पीछे यही कारण है, क्योंकि घर में जब हमारी मम्मियां या दादियां खाना बनाती थी ना, तो वो भगवान के भजन गाते गाते खाना बनाती थी पहले के टाइम में, राइट। अब वो कल्चर नहीं है, पर पहले ये कल्चर था। और ये चीज बाहर होटल में जाकर हम खाना खाते हैं तब ये कल्चर फॉलो हो पाता है। वो बनाने वाला इंसान तो पैसे कमाने के लिए खाना बना रहा है, उसके विचारों में प्रेम, माता की ममता नहीं होगी, वो तो किसी भी विचार से खाना बना रहा होगा। शायद हो सकता है कि मजबूरी में खाना बना रहा है, गुस्से में खाना बना रहा है। तो जैसे विचार से वो खाना बना रहा है, वो विचार खाने के द्वारा हम में आते हैं।
तो pregnancy के दरमियान आपको ये बात बहुत ध्यान रखनी है कि जब भी आप खाना बनाएं, या अगर आप नहीं खाना बना रहे तो घर में जो भी इंसान खाना बना रहा है, खाना बनाते समय भगवान का भजन सुनिए, positive विचार करिए, वो विचार खाने के अंदर सम्मिलित होकर खाने वाले में जाते हैं। इस बात को हम एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल से समझते हैं। जब भी घर में कोई पूजा पाठ, कथा, कीर्तन वगैरह का आयोजन किया जाता है, सत्संग का आयोजन किया जाता है, तब हम प्रसाद बनाते हैं, सीरा, हलवा या कोई भी चीज हम घर में प्रसाद के तौर पर बनाते हैं। वो चीज पूजा वाले दिन जब प्रसाद चढ़ने के बाद खाते हैं तब उसका टेस्ट कैसा होता है, वही चीज अगले दिन उसी रेसिपी के साथ आप वापस बनाइए, सेम टेस्ट आता है? हाँ या ना? आप चैट बॉक्स में अपना आंसर लिखकर भेज सकते हैं। पूजा वाले दिन जो भी चीज बनती है उसी चीज को नेक्स्ट डे बनाए तो क्या सेम टेस्ट आता है? नहीं आता, राइट? सभी का जवाब आ रहा है नहीं, फर्क होता है। क्यों फर्क होता है भाई? बनाने वाला वही है, इंग्रेडिएंट्स वही है, सब कुछ वही है, फर्क पड़ता है विचारों से। क्योंकि पूजा वाले दिन आपके विचार पवित्र थे, positive थे। वो खाना बनने के बाद, वो प्रसाद बनने के बाद भगवान को परोसा गया था, मंत्रोच्चार हुए थे, सबके विचार शुद्ध थे, इसीलिए उनकी इंपैक्ट positive आई, राइट? पर जिनके विचार, जब हम रूटीन टाइम में खाना बनाते हैं तब हमारे विचार रूटीन लाइफ में होते हैं, हम कुछ भी सोच रहे होते हैं, कुछ भी कर रहे होते हैं। तो इसीलिए pregnancy के दरमियान ये चीज हमें बहुत ध्यान रखनी है। और तीसरी इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखनी है कि खाना बनने के बाद उससे पहले भगवान को परोसिए, भगवान को थाल करिए उसका, भगवान को भोग चढ़ाइए, ताकि वो खाना प्रसाद बन जाए। अगर उसे पकाते समय, उससे कमाते समय जिस सब्जी वाले ने या जिस किराने की दुकान वाले ने उसको खेत से खरीदा और आपके पास लाकर बेचा, इस पूरी प्रोसेस में उसके ऊपर अगर कोई नेगेटिव विचार पड़े हैं तो वो नेगेटिव विचार उसे भगवान को परोसने से डाइल्यूट हो जाएंगे, रिड्यूस हो जाएंगे। तो ये जो हमारी पुरानी परंपराएं हैं ना, ये परंपराएं साइंटिफिक हैं, ये वैज्ञानिक दृष्टिकोण से बनी हुई परंपराएं, इन्हें अंधश्रद्धा न समझे, इन्हें फॉलो करिए तो diet प्लान फॉलो करने से ज्यादा बेनिफिट होगा, खर्चा भी कम होगा और इंपैक्ट भी ज्यादा होगा, राइट? खाने के टाइम पर हम श्लोक बोल सकते हैं, बिल्कुल आप श्रीमद सद्गुण शालीनम, ओम सहना भवतु या गायत्री मंत्र का पाठ कर कर भी खाने की शुरुआत कर सकते हैं, राइट? तो ये सारी प्रक्रियाओं के द्वारा हम diet को पावरफुल बना सकते हैं। है कोई खर्चा, है कुछ मुश्किल? बड़ा आसान है और ज्यादा इंपैक्टफुल है, तो इसे हम फॉलो करने की कोशिश करेंगे।
तो ये तो हो गया फिजिकल क्वोशंट का डेवलपमेंट। अगर बच्चा तंदुरुस्त चाहिए, एकदम सशक्त चाहिए, माता को भी तंदुरुस्त रहना है, तो yoga और diet पर आपको फॉलो करना है और दोनों चीजों पर डॉक्टर के इंस्ट्रक्शंस को आपको फॉलो करना है, राइट। अगर आपको ये प्रश्न आता है कि मैं पपीता खा सकती हूँ या नहीं, खजूर खा सकती हूँ या नहीं, तो और किसी को मत पूछिए, अपने डॉक्टर को पूछिए। या तो आपके घर में जो सासू माँ है, आपकी mother है, उन्हें पूछिए, वे लोग सही डिस्कशन करेंगे। काफी लोग क्या करते हैं, ऑनलाइन डिस्कशन करने जाते हैं, कहीं हमें कोई फ्री में सलाह देने को बैठा है। मेडिकल रिलेटेड सलाह, योग से रिलेटेड सलाह, diet से रिलेटेड सलाह ऑनलाइन नहीं लेनी चाहिए। कंपलसरी ऐसे इंसान से वो सलाह लीजिए जिसने आपका फिजिकल चेकअप किया है, जो आपके बॉडी को जानता है, क्योंकि हर एक शरीर अलग अलग है, उस शरीर की रिक्वायरमेंट अलग है। मैं अगर आपको जाने बिगर सिर्फ आपसे फोन पर बात कर कर आपको सलाह दूंगा, वो जनरल सलाह होगी। आप जनरल व्यक्ति नहीं है, आप एक खास व्यक्ति हैं, आपका शरीर खास है। उस शरीर को जो जानता है, जिसने उसका चेकअप किया है, वही आपको योग्य सलाह दे सकता है। हम आए दिन देखते रहते हैं कि pregnancy के नाम पर जितने भी लोग पूछते हैं, मैक्सिमम लोगों को मेडिकल सलाह चाहिए होती है फ्री में। पर आप फ्री में मेडिकल सलाह लेकर अपने आप से आप अपने आप का नुकसान खड़ा कर रहे हैं, क्योंकि फ्री में देने के लिए या आपसे और कुछ पैसा कमाने के लिए कोई भी आपको मेडिकल सलाह ऑनलाइन दे देगा, पर वो आपके हित में नहीं होगी, राइट। आपका बॉडी, आपका डॉक्टर जितना अच्छी तरीके से जानता है उतना अच्छा और कोई नहीं जानता। सो कंपलसरी diet रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, yoga रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, तो अपने डॉक्टर की बात को समझिए, उनकी बात को मानिए, राइट। तो ये थे ये दो सेगमेंट जिससे हमारा फिजिकल क्वोशंट डेवलपमेंट होता है। बच्चे को दिमागदार, बुद्धिशाली, तेजस्वी, उसका आईक्यू पावरफुल बनाना है तो हमें ब्रेन एक्टिविटीज पर फोकस करना है, जिसे हमने डे 1 और 2 पर सीखा था, राइट ब्रेन डेवलपमेंट एक्टिविटी और लेफ्ट ब्रेन डेवलपमेंट एक्टिविटी। तो ये बात हम ऑलरेडी समझ चुके हैं। बच्चे का इमोशनल क्वोशंट पावरफुल बनाने के लिए हमें garbhsamvad करना है, जिसके बारे में भी हम डिटेल में सारी बातें समझ चुके हैं। इसके अलावा स्टोरीज, बायोग्राफी, स्वामी विवेकानंद, गांधी जी, ऐसे जो जो महान पुरुष हो गए, मीराबाई, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, मदर टेरेसा, ऐसे महान व्यक्तियों के जीवन चरित्र, पंचतंत्र, इसके अलावा हितोपदेश, अकबर बीरबल, विक्रम बेताल, ऐसी कहानियां हमें pregnancy के दरमियान पढ़नी है, जिसके द्वारा होने वाले बच्चे का इमोशनल क्वोशंट पावरफुल बने। और स्पिरिचुअल क्वोशंट पावरफुल बनाने के लिए श्लोक, साखी कड़ी, सत्संग की किताबें पढ़ना, सत्संग की धार्मिक क्रियाएं करना, प्रेयर्स करना, ये सारी चीजें हमें pregnancy के दरमियान करनी है। तो इस तरह से चारों क्वोशंट का परफेक्ट डेवलपमेंट होगा, राइट। अब ये सारी चीजें करने से गर्भ संस्कार हो जाएगा, गर्भ संस्कार का पालन कैसे करें, ये अगर सवाल अब मैं ये सारी बातें समझाने के बाद अगर आपको पूछता हूं तो क्या होगा आपका जवाब? गर्भ संस्कार का पालन कैसे करें, तो आप इस सवाल का जवाब ये सारी बातें समझने के बाद क्या देंगे? यस, चैट बॉक्स में आप अपना आंसर लिखकर भेज सकते हैं। गर्भ संस्कार का पालन करने के लिए by following all 12 activities, course कर कर, यस एग्जैक्टली, ये 12 एक्टिविटी हर रोज कर कर आप गर्भ संस्कार का पालन कर सकते हैं और वो भी घर बैठे। तो अब मैं हार्दिक सर से रिक्वेस्ट करता हूं कि हार्दिक सर आप हमें बताइए कि हम ये 12 एक्टिविटीज बड़ी आसानी से घर बैठे विदाउट एनी एक्स्ट्रा एक्सपेंस, 10-15 हजार 20 हजार के फालतू खर्चे करे बिना कैसे पर्सनलाइज वे में घर बैठे कर सकते हैं, ये इसका राज, इसका सीक्रेट हमें बताइए। Over to you Hardik sir.
Thanks a lot. सबको मेरी आवाज सुनाई दे रही है? अगर मेरी आवाज सुनाई दे रही है तो चैट बॉक्स में फटाफट से यस टाइप करें। Okay great, yes yes. शायद से अभी डिस्टर्बेंस नहीं होगा। ग्रेट। Now सबसे पहले बिफोर गेटिंग इनटू that, आप में से कौन कौन डेली गर्भ संस्कार को पालन करने की प्रॉमिस देता है? जो लोग मुझे प्रॉमिस देते हैं वो लोग चैट बॉक्स में yes I promise, promise me ऐसा आप लिख सकते हो। आप में से कौन रोजाना डेली गर्भ संस्कार का पालन करके श्रेष्ठ गुणों वाले बच्चे को जन्म देना चाहता है? यस, हमें और कुछ नहीं चाहिए, आपकी प्रॉमिस चाहिए, that's it. हमने जो 5 दिनों में सीखा है गर्भ संस्कार का पालन करने के लिए, जो जो एक्टिविटीज हमने सीखी है वो एक्टिविटीज आप रोजाना करोगे? आप मुझे प्रॉमिस दीजिए। यस, यहाँ पे प्रॉमिस आ रही है। फेसबुक पे भी सब लोग प्रॉमिस दे रहे हैं मुझे। Yes yes, promise, I promise, great great. So everybody wants to practice garbhsanskar, that is really great. Now let me ask you some harsh question. क्या आप रोजाना ये सब कर पाएंगे? आप डेली गर्भ संस्कार को प्रैक्टिस कर पाएंगे? आपको क्या लगता है? अगर ये करने के लिए आप जाओगे रोजाना 10 से 12 एक्टिविटीज डेली बेसिस पे, आपको एक कहानी पढ़नी है, आपको एक वीडियो देखना है, स्क्रिप्चर्स में से रीडिंग करना है, श्लोक पढ़ना है, yoga, diet, प्राणायाम, मेडिटेशन ये सब करना है, बायोग्राफी में से अच्छा इंसिडेंस पढ़ना है, डेली ये करना है आपको, तो क्या क्या डिफिकल्टीज आएगी?
We are practicing this thing since more than 12 years, रोज नहीं हो पाएगा। Let me tell you biggest issue, सबको आपको क्या लगता है? Yes, time management is going to the biggest issue. So यहां पे आपको क्या क्या कठिनाइयां आने वाली है ना, मैं पहले उसकी बात करूंगा, बाद में इसका सॉल्यूशन क्या है मैं वो बताऊंगा। सबसे पहला जो प्रॉब्लम आएगा ना वो ये आएगा, समय नहीं मिलता। हाउसवाइफ हो या working lady, daily 12 activities, हमारी प्रायोरिटी और कोई था, अब बच्चा है और उसके लिए हमें एक्स्ट्रा टाइम निकालना पड़ेगा जहां पे 1 से 1.5 घंटा इन टोटल लगेगा। सो समय नहीं मिलता, that is a genuine reason, genuine problem. Okay, second thing is that किताबें पढ़ना पसंद नहीं है। किसको पसंद होता है आजकल किताबें पढ़ना? कितनी बोरिंग सी होती है। मैंने तो बोल दिया यहाँ पे यार, कहानी पढ़ो, अच्छी बायोग्राफी पढ़ो। बायोग्राफी यानी कितनी बायोग्राफी हो सकती है, महान लोगों की अगर बायोग्राफी का अगर मैं लिस्ट बनाने जाऊं इंडिया में, तो 50 से ज्यादा ऐसे लोग हो चुके हैं कि जिनकी बायोग्राफी पढ़नी चाहिए। अब वो बायोग्राफी की किताब लाओ। नॉर्मल साइकोलॉजी क्या होती है, अगर मैं एक बुक लेके आता हूं ना, आज पढ़ना चालू किया, पहला दिन है 15 पेज पढ़ लिया, दूसरा दिन है 10 पेज पढ़ा, तीसरा दिन वो किताब कहीं गायब हो जाएगी, कहीं कोने पे पड़ी होगी। That is what the psychology is. हम नहीं पढ़ पाते regularly, that is the biggest issue. तो एक ये भी प्रॉब्लम आता है, बुक्स को मैनेज करना एक प्रॉब्लम सबसे बड़ा, और लाने के बाद उसको रेगुलरली पढ़ना, that is second issue. Okay, third problem क्या होता है कि चलो प्रीनेटल yoga के क्लासेस आपके सराउंडिंग में कहीं पे चलते हैं, एक तो आपको टाइम नहीं मिलता, और डेडिकेटेडली 1 घंटे के क्लास में जाना आना, pregnancy में ट्रैवलिंग करना, कोरोना के टाइम पे बाहर जाना, that is not advisable at all. और वैसे भी 7वें महीने बाद गोद भराई होती है, उसके बाद तो मायके में चले जाते हैं सब। बहुत सारे जगह पे इंडिया में ऐसा कल्चर है कि मायके में चले जाते हैं डिलीवरी के लिए, तो रेगुलरली क्लासेस आप नहीं अटेंड कर पाओगे। सब जब सब सबसे ज्यादा जब जरूरत रहती है ना, तब हम नहीं कर पाएंगे। So that is another issue. और क्या क्या प्रॉब्लम हो सकते हैं? इतना पढ़ने के लिए जो आप मटेरियल बनाओगे, इकट्ठा करोगे, उसकी कीमत जो होगी ना वो 20,000 से ज्यादा होगी। अगर मैं बायोग्राफी की बुक्स, story की किताबें, पजल बुक्स, एक्टिविटी बुक्स, इन सबकी बात करूं ना तो 20,000 से ज्यादा हो जाएगी। और let me tell you, अगर आप बोलो कि चलो इंटरनेट पे सब अवेलेबल है, हम गूगल कर देंगे, so let me tell you, daily Google करना, उसके लिए टाइम इन्वेस्ट करना, अच्छी अच्छी चीजें ढूंढने के लिए, that against cost, आपके समय की कीमत लगती है वहां पे। और डेली अगर आप ढूंढने जाओगे ना तो it is something like that कि आप नहीं करोगे। अगर आपको भूख लगी है और खाना तैयार पड़ा है तो आप फटाक से खा लोगे, लेकिन आपको भूख लगी है और आपको ही खाना बनाना है तो आप आलस कर जाओगे। वहां पे आप दूसरा ऑल्टरनेटिव ढूंढोगे, चलो ठीक है यार, पानी पी के काम चला देते, चाय पी के काम चला देते, नहीं बनाना खाना, you know. So that is going to happen. In addition to that, हमारी मानसिकता क्या है कि हमें जो पसंद आता है ना हम वही करते हैं। यानी कि मुझे करेले की सब्जी पसंद नहीं है ना तो मैं नहीं बनाऊंगी। बट do you want कि आपके बच्चे को भी करेले की सब्जी पसंद ना हो? अगर आपको पेंटिंग पसंद है तो आप पूरा दिन पेंटिंग ही करोगे राइट ब्रेन डेवलपमेंट एक्टिविटी के लिए। लेकिन राइट ब्रेन डेवलपमेंट के लिए तो कितनी सारी एक्टिविटीज है, तो हमें हमारी मानसिकता चेंज करनी पड़ेगी। तो ये भी एक प्रॉब्लम है, हम हमारी लाइकिंग के अकॉर्डिंग गर्भ संस्कार का पालन करना चाहते हैं। एंड सबसे बड़े प्रॉब्लम, डेली उसको प्रैक्टिस करने के लिए मोटिवेशन कहां से लाओगे? यहां पे बहुत सारे ऐसे लोग होंगे, यहां पे बहुत सारे ऐसे वाइफ्स होगी जिनके हस्बैंड ने या आपने खुद ने जिम का एक साल का पैकेज ले लिया होगा, लेकिन मुश्किल से 5-10 दिन 15 दिन आप जिम गए होंगे। होता है ना ऐसा? क्यों ऐसा नहीं हो पाता कि आप रेगुलरली कर पाओ? मोटिवेशन नहीं मिलता हमें। कितना भी बड़ा मोटिवेशनल स्पीकर ला दो, let me tell you, ये 6 दिन का वर्कशॉप खत्म होगा ना, उसके बाद 2-3 दिन, 4 दिन, 5 दिन आपको मोटिवेशन रहेगा ये सब प्रैक्टिस करने के लिए, बट 5 दिन बाद ये मोटिवेशन नहीं रहेगा। Let us do some simple and small activity. एक छोटी सी एक्टिविटी करते हैं जो एक्टिविटी प्रूव करेगी कि मोटिवेशन क्यों नहीं रहता है। Okay, so I request all of you those who are connected on Zoom to turn on their cameras. अपना कैमरास एक बार स्टार्ट कर दीजिए, ये क्योंकि ये to bidirectional activity है, I will have to observe you doing activity. हमें क्या करना है? यस, बहुत सारे कैमरा स्टार्ट हो गए यहाँ पे। Very good, excellent job. Yes, okay, great. हमें क्या करना है? मैं अगर एक बोलूं ना तो एक बार ताली बजानी है, दो बोलूं तो दो ताली, तीन बोलूं तो तीन ताली, और चार बोलूं तो चार बार ताली बजानी है। सिंपल। आप सबके कैमरास ऑन है, जो लोग फेसबुक पे जुड़े हुए हैं वो लोग भी मैं रिक्वेस्ट, उन लोगों को भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि वो अपने दोनों हाथ फ्री कर दे और सेम एक्टिविटी अपने एंड पे करके देखे इसको, ठीक है। So please make yourself comfortable, दोनों हाथ को फ्री कर दीजिए। रेडी? ठीक है, ओके ग्रेट। सो मैं थोड़ा यानी ऐसे वैसे बोलूंगा, ठीक है, so be ready with that. मैं ऐसे सीक्वेंस में नहीं बोलूंगा। Okay, so let us begin the activity. 1, yes, I can see on cameras आप एक्टिविटी कर रहे हो नहीं कर रहे हो। एक बोलूं तो एक ताली, दो बोलूं तो दो ताली, तीन बोलूं तो तीन ताली, चार बोलूं तो चार ताली। Okay, let us begin the activity. 1, great, 2, 3, 1, 4, ग्रेट, सिंपल है ना? चलो इसमें थोड़ा मैं ट्विस्ट ऐड करता हूं। अभी मैं अगर एक बोलूं तो दो ताली बजानी है, दो बोलूं तो एक ताली बजानी है, तीन बोलूं तो ताली नहीं बजानी, और चार बोलूं तो तीन ताली। Should I repeat it? या ओके। एक बोलूं तो दो ताली, दो बोलूं तो एक ताली, तीन बोलूं तो नो ताली, ताली नहीं बजानी, और चार बोलूं तो तीन ताली। सो आप रेडी हो? जो लोग कैमरा स्टार्ट करके बैठे प्लीज मुझे दो थम्स अप की साइन दिखा दीजिए if you are ready. Okay, great great. चलिए तीन। ये क्या हुआ? <laughs> कई लोगों ने तालियां बजा दी, कई लोगों के हाथ यहाँ पे आ गए। इसको बोलते हैं नो बॉल में रन आउट होना। तीन बोले तो नहीं ताली बजानी है। Yes, okay, once again, 1 2, दो में एक ही ताली बजानी, दो नहीं बजानी थी। चलो once again, we are repeating it. Okay, 4 3। हाँ, इस बार थोड़े बहुत लोगों के हाथ आ गए यहाँ पे। Okay, now you please tell me, पहली वाली एक्टिविटी और दूसरी वाली एक्टिविटी दोनों में से डिफिकल्ट कौन सी लगी आपको? आप अपना आंसर चैट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं। दोनों एक्टिविटीज में से डिफिकल्ट आपको कौन सी लगी, पहली वाली या दूसरी वाली, और रीजन क्या था उसका? What was the reason? Yes, everybody is answering like second activity was difficult, obviously second, obviously second. What was the reason behind that? I wanted to know the reason. Concentration कम था, okay. Confusion था due to logic, okay. और कोई रीजन हो सकता है उसका? कंफ्यूजन, ट्रेन करना पड़ता है दिमाग को। Very good, very nice answer Shweta ji, आपने बहुत ही सही आंसर दिया यहाँ पे। सेकंड वाला सब बोल रहे डिफिकल्ट था, क्यों डिफिकल्ट था? Reason behind that was our mind is trained for 1 1 2 2 3 3 4 4। लेकिन जब मैं बोलता हूं ना 1 2 2 1 3 9 4 3, हमारा दिमाग इतना रेडी और ट्रेन नहीं होता है, इसीलिए उसमें डिफिकल्टीज आना शुरू हो जाती है। Same thing is going to happen. आपकी नॉर्मल जो रूटीन लाइफ है ना, वो 1 1 2 2 3 3 4 4 वाली है, और अभी हम बोल रहे हैं कि आपकी baby को प्रायोरिटी दीजिए, आप 12 एक्टिविटीज कीजिए। अब ये क्या हुआ, 1 2 2 1 3 9 4 3 वाला, यानी कि ये कॉम्प्लिकेटेड है हमारे लिए, डेली लाइफ नहीं थी, ये रूटीन नहीं था, अब हमें रूटीन चेंज करना है। That is why it is quite difficult to keep yourself motivated throughout pregnancy. ये 12 एक्टिविटी थ्रू आउट pregnancy करना इसीलिए डिफिकल्ट हो जाता है। लगता है सिंपल कि आज मुझे yoga, प्राणायाम, मेडिटेशन करना है, अच्छा diet फॉलो करना है, अच्छी कहानी पढ़नी है, बायोग्राफी पढ़नी है, श्लोका पढ़ना है, that is fine, look simple, but that is not that easy. So हम लोगों ने क्या किया है, तीन बातों को हमने फोकस किया है, ये सभी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन हमने डिजाइन किया है और इसके अलावा तीन मेन पॉइंट्स को हमने आइडेंटिफाई किया कि गर्भ संस्कार का पालन जो है ना वो pregnancy के दिन के अनुसार होना चाहिए। So it is not like that कि आपका चौथा महीना चल रहा है और मैं आपको फर्स्ट मंथ का yoga करवा रहा हूं। No, that should not happen. अगर पांचवा महीना चल रहा है तो प्रोटीन इंटेक ज्यादा होना चाहिए diet में, तो उसके अकॉर्डिंग diet मिलना चाहिए। पहले मंथ का diet और पांचवें मंथ के diet में डेफिनेटली फर्क आता है। तो सेम वे pregnancy के दिन के अकॉर्डिंग आपको करनी है एक्टिविटी। दूसरी बात, आपको अपने संतान में कैसी क्वालिटीज चाहिए as per 4Q, IQ, EQ, PQ, SQ, तो इसके अकॉर्डिंग आपके संतान में, आने वाले संतान में आपको कैसी क्वालिटीज चाहिए, उस क्वालिटीज को भी हमें ध्यान में रखना है और उसके अकॉर्डिंग हमें एक्टिविटीज करनी है। और तीसरी बात जो ध्यान में रखनी है वो आपकी पसंद नहीं, मम्मी की पसंद नहीं, baby को हमें प्रायोरिटी देनी है। जैसे मैंने एग्जांपल दिया ना, करेला हमें पसंद हो ना हो लेकिन baby को होना चाहिए, तो आपको खाना पड़ेगा, एज सिंपल एज that. ठीक है। सो ये बातें ध्यान में रखते हुए और जितने भी प्रॉब्लम्स हमने यहाँ पे डिस्कस किए इन सबको ध्यान में रखते हुए हमने एक सॉल्यूशन निकाला है उसका, और ये सॉल्यूशन है गर्भ संस्कार गुरु ऐप का डेली कोर्स। ये जो कोर्स है वो आपके pregnancy के दिन के अकॉर्डिंग डेली ये 12 एक्टिविटीज देता है। आपका pregnancy का जो भी दिन चल रहा है उस दिन से लेके आपकी डिलीवरी खत्म ना हो तब तक डेली रात को 12 बजे एक्टिविटीज चेंज हो जाएगी और आपको 24 घंटे मिलेंगे एक्टिविटीज करने के लिए। इन टोटल आपको 1 से 1.5 घंटा ही इन्वेस्ट करना है पूरे दिन में, वो भी कहीं भी कभी भी। एप्लीकेशन बेस्ड कोर्स है तो आप कहीं भी कभी भी कर सकते हो, यानी कि आप वर्किंग लेडी हो then also that is not an issue. Lift में जा रहे हो, एक कहानी, आज की कहानी आ गई, देख लीजिए, 5 मिनट लगेंगे, 5 मिनट भी नहीं लगेंगे उसको पढ़ने के लिए या देखने के लिए। एक वीडियो खाना बनाते टाइम पे देख लीजिए, diet खाना बनाते टाइम पे फॉलो कर दीजिए, yoga मॉर्निंग में उठ के कर दीजिए, garbhsamvad जो उसमें दिया गया है वो रात को सोते टाइम कर दीजिए। तो ऐसे डिस्ट्रीब्यूटेड मैनर में आप कहीं भी कभी भी गर्भ संस्कार का पालन कर सको, उस हिसाब से ये पर्टिकुलर एप्लीकेशन का कोर्स हमने डिजाइन किया है। इसमें आपको डेली 12 एक्टिविटीज मिलती है और ये हर एक एक्टिविटीज जो है ना वो सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स ने बनाई है। यानी diet वाला सेगमेंट है तो अलग अलग 5 से 7 डाइटिशियन को कंसल्ट करके बनाया है, आयुर्वेदा एक्सपर्ट्स को कंसल्ट करके बनाया है, doctors, Ayurveda experts, gynaecologist है, होम्योपैथिक डॉक्टर है, डाइटिशियंस है, yoga एक्सपर्ट्स है, इन सब का इनपुट लेके ये सब कंटेंट बनाई गई है यहाँ पे। तो इसमें आपको हर रोज एक सेगमेंट आता है डियर mom. प्रशांत जी ने बताया ना 11 एक्टिविटी तो बता दी, 12वीं एक्टिविटी कौन सी होनी चाहिए, तो वो आपको मोटिवेट करे एक्टिविटीज करने के लिए। तो यहाँ पे डियर mom में आपका बच्चा जिस हिसाब से आपके गर्भ में डेवलप हो रहा है उस हिसाब से डेली आपको एक सेंटेंस भेजेगा यानी कि आपका बच्चा आपसे बात कर रहा हो ना, ऐसी आपको फील आएगी वहां पे, और वो आपको मोटिवेट करेगा। सबसे फेवरेट सेगमेंट है हमारे ऐप यूजर्स का है। सो बेसिकली डियर mom, garbhsamvad, अलग अलग garbhsamvad, 50 से ज्यादा इन टोटल garbhsamvad डिस्ट्रीब्यूटेड मैनर में आपको आएंगे। garbhsamvad में आपको अफर्मेटिव सजेशंस, ऑटो सजेशंस जिसको बोलते हैं, पॉजिटिव इनपुट क्या देने हैं बच्चे को, वो भी आएगा। मंथली garbhsamvad आएगा। तो ऐसे बहुत सारी चीजें आएगी वहां पे। हर रोज बायोग्राफी में से एक इंसिडेंस, यानी कि आपको 50 बायोग्राफी की बुक परचेस करने की जरूरत नहीं है, लेकिन उस 50 बायोग्राफीज में से जो बेस्ट इंसिडेंसेस थे, छोटे छोटे इंसिडेंसेस, वो हमने यहाँ पे रखे हुए। It won't take more than 1 और 2 मिनट। सो ऐसे बायोग्राफी मिलती है आपको। इन एडिशन टू that आपको diet मिलता है, उसमें मंथली diet आता है और डेली diet के अकॉर्डिंग रेसिपी आपको मिलती है। हर रोज एक कहानी पढ़ने की या देखने की, activity of the day for right brain development activity, shloka sakhi with meaning, हर रोज एक वीडियो, वो मोटिवेशनल हो सकता है, कॉमेडी हो सकता है, सिंगिंग बेस्ड हो सकता है, इंफॉर्मेटिव वीडियो हो सकता है। सो जो अलग अलग कैटेगरी के वीडियोस आपको देखने चाहिए, उसमें से हर रोज एक वीडियो यहाँ पे हम आपको ढूंढ के देते हैं। उसके अलावा प्रेयर है, yoga, diet, meditation, brain activity for left brain development activity and garbh satsang. वहां पे आपको गीता, रामायण, वेद, उपवेद, इन सबकी समरी मिलेगी। यानी कि गीता के 18 अध्याय, तो आज अगर आपको गीता के अध्याय आ रहा है ना, तो एक ही अध्याय एक ही पेज में आएगा। That's it, it won't take much time. So in total ये 1 घंटे से ज्यादा समय नहीं लेता ऐप की एक्टिविटी करने के लिए। सो ऐसे 12 एक्टिविटीज है। मैं ऐप का आपको लाइव डेमो दिखाऊं उससे पहले मैं थोड़े बहुत उसके रिजल्ट्स आपको दिखाऊं। जो लोग जूम पे है वो जूम इन करके देख सकते हैं। यहाँ पे एक माता ने हमें फीडबैक दिया। वैसे तो दिन के बहुत सारे महीने के हजारों फीडबैक हमें मिलते हैं ऐसे। उनका फीडबैक था इजी पेनलेस नॉर्मल डिलीवरी, और ये उनका बच्चा है, उन्होंने कोर्स यूज किया था। यानी कोर्स यूज करते करते इतनी पॉजिटिव हो गई वो माता कि उनको लगा कि उनकी डिलीवरी एकदम पेनलेस थी। Normal delivery that is fine, but painless delivery उन्होंने फील की। कुछ महीने पहले ही हुआ है कि ट्रिपलेट्स ने जन्म लिया और उनमें से उनके पिताजी ने ये फीडबैक दिया कि मिरेकल वाज that कि एक भी बच्चे को NICU में, यानी कि 3 बच्चे एक साथ अगर पैदा होते हैं ना तो वो फिजिकली उतने फिट नहीं होते, तो उनको आईसीयू में रखना पड़ता है, NICU बोलते हैं उसको। यहां पे ट्रिपलेट में से किसी को भी NICU में नहीं रखना पड़ा और डॉक्टर्स वर अमेज्ड कि ऐसा कैसे हुआ। यही है पावर मेंटल diet का, यही है पावर garbhsanskar का। इवन बहुत सारे ऐसे इमीडिएटली हॉस्पिटल से हमें रिस्पॉन्सेस आते हैं माताओं के। एक baby गर्ल ने जन्म लिया 4.25 kg, उनकी माता डिप्रेशन में थी जब उन्होंने कोर्स स्टार्ट किया था, and this is the result that she got. ऐसे तो बहुत सारे। इवन 3 महीने का बच्चा ओम चैंटिंग, ये तो वीडियो भी शायद आपने देखा होगा।
सो ऐसे बहुत सारे अमेजिंग रिजल्ट्स इस ऐप के हैं। ऐप का नाम है गर्भ संस्कार गुरु। उसकी link already everybody is using that, क्योंकि आप लोग हमें कंटेस्ट में पार्टिसिपेट करके रिस्पॉन्सेस दे रहे हो। मैं ऐप की लिंक यहाँ पे जूम पे शेयर कर दी। गर्भ संस्कार गुरु एप्पल फोन और एंड्रॉइड दोनों पे अवेलेबल है। So let me quickly just go through the issues. जो इश्यूज थे ना, समय नहीं मिलता, that is fine, any time anywhere, this is app based solution. दूसरा क्या था, किताबें पढ़ना पसंद नहीं है, don't worry, हमने क्या किया, सिंपल और कंसाइज, यानी बहुत छोटा बना के जो आपको जो उसमें से कंक्लूजन लेना है ना, वैसा कंक्लूसिव राइटिंग यहाँ पे किया है हमने। नियमित क्लास भरा नहीं जाता, don't worry, हमने इन ऐप वीडियोस गाइडेंस दिया है, जैसे कि yoga में, तो yoga में हमारे एक्सपर्ट्स ने वीडियो गाइडेंस दिया है यहाँ पे। दैनिक पालन करने के लिए मोटिवेशन, एक है डियर mom और दूसरा है अपनी सासू माँ। हमने क्या किया है, ऐप में सासू माँ को छुपा के रखा है। अगर आप एक्टिविटी नहीं करोगे ना तो अंदर से एक नोटिफिकेशन आएगा, एक आवाज आएगी कि मम्मा आज तो आप बहुत बिजी लग रहे हो, मेरे लिए कहानी नहीं पढ़ोगे। तो ऐसे हिडन फीचर्स भी एप्लीकेशन में हमने रखे हैं कि जिससे आप मोटिवेट हो और डेली एक्टिविटीज करो। और ये पर्टिकुलर कोर्स जो है ना, उसका पर्टिकुलर एक्चुअली ये डेली बेसिस पे आपको pregnancy के दिन के अकॉर्डिंग आपको 12 एक्टिविटीज देने के लिए टेक्निकल पूरा सेटअप, टेक्निकल टीम और ये सब लगता है। सो कॉस्टिंग बहुत लगता है, but what we have done, actual costing जो हमने एस्टिमेट की थी इसकी एप्लीकेशन की वो थी 7000, बट इस साल के लिए हमने 80% डिस्काउंट पे रखा है, क्योंकि ज्यादा से ज्यादा लोग इसको अफोर्ड कर पाए और ये गर्भ संस्कार का पालन गर्भ संस्कार गुरु ऐप के कोर्स से करे और श्रेष्ठ और संस्कारी समाज का निर्माण हो सके। उसी आशय से हमने 80% डिस्काउंट रेट पे इसको रखा है। अभी 1400 रुपये में ये पर्टिकुलर है। वर्कशॉप के जो पार्टिसिपेंट्स हैं उनके लिए थोड़ी स्पेशल ऑफर और होगी, आपको मिलेगी। मैं अभी आपको एप्लीकेशन का लाइव डेमो दिखाता हूँ, कैसे दिखती है, क्या क्या आता है। सो मैंने अभी अपने मोबाइल की स्क्रीन शेयर की है, hope it is visible to everyone. So जैसे ही आप ऐप में जाओगे तो आपको ये Sign up करोगे, न्यू यूजर साइन अप, तो गर्भ संस्कार की पूरी माहिती, पूरी इंफॉर्मेशन, यानी गर्भ संस्कार के बारे में जो भी बोला गया, लिखा गया है, सब कुछ with basic activity, general activity आपको Free of Cost यहाँ पे मिल जाती है।
Yes, it is visible.
सो कहीं से भी आपको बुक इवन परचेस करने की जरूरत नहीं, बुक का 500 रुपया भी बच जाता है। इवन हमारे वेबिनार्स यहाँ पे आपको मिलेंगे, 1 घंटे का इंफॉर्मेटिव सेशन ऑन गर्भ संस्कार, वो भी यहाँ पे आपको रिकॉर्डेड मिल जाता है। तो ये हो गया फ्री सेगमेंट आपका। अभी अगर आप लोग ये पर्सनलाइज कोर्स सब्सक्राइब करना चाहते हो, आपकी pregnancy के आज के दिन से आपकी pregnancy खत्म ना हो तब तक के लिए, तो आपको ये बैनर पे क्लिक करना है। कहां पे? ये जो बैनर यहाँ पे घूम रहा है ना, ये यहाँ पे किसी पे भी गर्भ संस्कार कोर्स लिखा हुआ, वहां पे आप क्लिक कीजिए तो आपको ये वाली स्क्रीन आएगी। यहाँ पे उसके फीडबैक वीडबैक सब आपको मिल जाएंगे और नीचे बटन है सब्सक्राइब कोर्स, वहां पे जाना है। वहां पे फुल कोर्स आप सिलेक्ट करो, 1400 वाला ऑप्शन जो दिख रहा है 80% डिस्काउंट पे मैंने जो आपको बताया वो सिलेक्ट करके आप प्रोसीड टू पेमेंट पे जाइए। जैसे ही वहां पे जाओगे तो आपको वो आपकी pregnancy का करंट डे पूछेगा, तो आपको अगर याद है तो आप डायरेक्टली टाइप कर दीजिए, अगर नहीं याद है तो pregnancy कैलकुलेटर यहाँ पे लिखा हुआ है, आपकी LMP date जो रहती है वो आप जैसे ही डालोगे उसके अकॉर्डिंग वो कैलकुलेट कर देगा। तो आप अपनी pregnancy का दिन डाल दिए, एंटर किए और सबमिट कीजिए। ओके, नॉर्मली अगर आप ऑनलाइन परचेस करने जाओगे तो आपको ऊपर वाला ब्लैक बॉक्स में जो क्लिक here to proceed दिख रहा है वहां पे क्लिक करना है। बट आज के दिन के लिए हम 50 फर्स्ट 50 सब्सक्राइबर के लिए ऑफर लेके आए हैं। उनके लिए क्या है, वर्कशॉप पार्टिसिपेंट के लिए आपको एक कूपन कोड यूज करना है। Do you have a coupon code? तो वहां पे जी फॉर गर्भ संस्कार 82, नॉर्मली 80% डिस्काउंट है बट आपके लिए 82% discount. Okay, let me tell you, जो लोग अलग अलग कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करके विनर्स हो चुके हैं उनके लिए हम 84% डिस्काउंट ऑफर कर रहे हैं। उनको उनका कूपन कोड जो यहाँ पे डालना है ना वो ईमेल पे मिल गया होगा, इवन इंक्लूडिंग टुडेज विनर। ठीक है, तो आप एक बार मेल चेक कर दीजिएगा, आपको कूपन कोड मिल गया होगा। अगर नहीं मिला होगा तो आप हमें व्हाट्सएप कीजिएगा अगर आप विनर हो तो। ठीक है, तो आज के दिन के लिए ऑफर है G82, और वो एंटर करके नीचे वाला बटन जो है ना क्लिक here to proceed वो दबाना है। तो ऐप का प्राइस 7000 से सीधा हो जाएगा 1260। आप ऑनलाइन पेमेंट पे नाउ पे जाइए और पे नाउ पे जाके Paytm, debit card, credit card, UPI, net banking, कोई भी ऑप्शन से सिक्योर पेमेंट कर सकते हो। जैसे ही आपका पेमेंट खत्म हो जाएगा, तो मैं अभी साइन आउट करता हूं, और जैसे ही आपका पेमेंट खत्म होगा ना तो जो वाली स्क्रीन आएगी मैं उस पर डायरेक्टली ले जा रहा हूं। ये मैंने एक्चुअली पहले से ही तैयार करके रखा है आपको डेमो देने के लिए। तो जैसे ही आपका सक्सेसफुल पेमेंट हो जाएगा उसके बाद इमीडिएटली आपको ये वाली स्क्रीन दिखेगी, पेमेंट सक्सेसफुल, और एक इंट्रोडक्टरी वीडियो जिसको आप अभी स्किप कर सकते हो। और प्रार्थना के साथ शुरुआत करने के लिए यहां क्लिक कीजिए, वहां पे क्लिक कीजिए। वहां पे आपको अपने संतान में कैसी क्वालिटीज चाहिए उसका लिस्ट है, ये लिस्ट आप सिलेक्ट कर दीजिए। नॉर्मली क्या होता है, सब लोग पूरे लिस्ट सिलेक्ट कर देते हैं क्योंकि अच्छी क्वालिटीज हमने यहाँ पे डाली हुई है। ओके, ये करने के बाद आप सबमिट पे क्लिक कीजिए तो आपका पर्सनलाइज कोर्स बन जाएगा। दो पैरामीटर काम करते हैं यहाँ पे, आपका pregnancy का जो दिन चल रहा है उस दिन से उस दिन का, और आपने जो क्वालिटीज सिलेक्ट की है वो क्वालिटीज के अकॉर्डिंग आपका कोर्स बनेगा। यानी कि दो लोग अगर सब्सक्राइब कर रहे हैं ना तो दोनों को अलग अलग एक्टिविटीज आएंगी, क्योंकि उनकी इच्छित गुणों, संतान के इच्छित गुणों की चॉइसेस अलग अलग थी। तो वैसे पर्सनलाइज कस्टमाइज कोर्स आपका खुद का बन जाता है। सबमिट कीजिए and you will be here.
ये इंफॉर्मेटिव स्क्रीन है, जैसे कि आप 99 दिन है तो आपको मोटिवेट करने के लिए आपको ऐसा दिखेगा, मम्मा तुम्हारे घर में मेरे 99 दिन हो चुके हैं, मेरा आकार सेब जितना है, मेरी हाइट इतनी है, एक टिप मिलेगी। आप पीछे के 3 दिन का डेटा देख सकते हो, उससे ज्यादा पीछे जाने की जरूरत नहीं, क्योंकि ये डेली करने वाली चीज है, ठीक है। तो उससे आगे का डेटा नहीं मिलेगा, क्योंकि आपका baby का जो डेवलपमेंट हो रहा है ना, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे डेटा मिल रहा है आपको। तो पीछे का डेटा अभी रिफर करने का कोई पर्पज है नहीं, कोई मतलब है नहीं। यहाँ पे इवन आपको गर्भ संस्कार के वर्कशॉप जो अभी चल रहा है ना हमारा, उसका रिकॉर्डिंग भी आपको रेडीमेड मिल जाएगा। तो इवन आप कभी भी चाहो तो आप रिफर कर सकते हो ये वर्कशॉप। तो ये हो गया pregnancy का दिन, ओके ठीक है। अब नीचे यहाँ पे पिंक बटन दिख रहा है, click here to start your activity, वहां पे क्लिक कीजिए। ये आ गई आपकी 12 एक्टिविटी। इवन प्यारी माँ को खोल के देखते हैं आज आपका बच्चा क्या बोल रहा है आपको, कि प्यारी माँ पापा को याद कराना कि तेरे लिए pregnancy का ड्रेस लेके आए, अब थोड़े ढीले कपड़े पहनने होंगे। जैसे ही एक्टिविटी हो जाती है ना, वहां पे टिक मार्क है नीचे देखिए, उसको क्लिक कीजिए और डन कीजिए। ये हो गया garbhsamvad. ये देखिए राइट स्वाइप करना है, ज्यादातर मल्टीपल इमेजेस हो सकती है, जैसे कि यहाँ पे चौथे मास का क्या क्या सजेशंस है, ऑटो सजेशंस, garbhsamvad, ऑटो सजेशंस, और नीचे वीडियो का आइकॉन जहां पे दिख रहा है वहां पे क्लिक कीजिए आप। तो जैसे ही वहां पे आप क्लिक करोगे तो आपको उसका वीडियो भी दिखेगा। pregnancy म्यूजिक के साथ हमने रिकॉर्ड किया हुआ है garbhsamvad. एक्टिविटी को कंप्लीट कर दीजिए। एक्टिविटी जैसे ही डन हो जाएगी उसका कलर चेंज हो जाएगा। वैसे ही आपको आज की कहानी, बस ये छोटी सी सिंह और शियार की कहानी है आज। It won't take more than 2 minute to read. जैसे ही खत्म हो जाए उसका सार ले लीजिए, उसका कंक्लूजन अपने बच्चे को दे दीजिए। एक्टिविटी ऑफ the day में वहां पे एक्टिविटी का वीडियो आएगा या तो लिखा हुआ आएगा कि आज आपको क्या क्या करना है। इवन प्रेयर, योग, जैसे कि योग के सेगमेंट में हम जाते हैं वहां पे, तो इवन ये सेकंड ट्राइमेस्टर है तो ओम चैंटिंग कैसे करना है। इवन आज का आसन है ताड़ासन, त्रिकोणासन। इवन नीचे वीडियो गाइडेंस भी है हमारा, देख लीजिए आप, हमारे एक्सपर्ट्स ने रिकॉर्ड किया हुआ है।
आइए हम अपना दूसरा अभ्यास अब शुरू करते हैं, जिसका नाम है त्रिकोणासन।
सो आपको वीडियो गाइडेंस के साथ मिलेंगे। जैसे ही एक्टिविटी खत्म होती है टिक मार्क पे क्लिक कीजिए एंड डन कीजिए। अगर कोई एक्टिविटी क्यों दी गई है उसका पर्पस आपको मालूम ना पड़े, कि जैसे कि प्रार्थना, तो प्रार्थना करने का क्या फायदा है, तो ऊपर आई आइकॉन दिया गया है देखिए, तो प्रार्थना करने का उद्देश्य क्या है और लाभ क्या है वो आपको समझ में आ जाएगा। तो वैसे अलग अलग 12 एक्टिविटी, इवन diet, उसमें आज की रेसिपी, हर रोज आपको एक रेसिपी मिलेगी। आज का व्यंजन है पिसी हुई दाल के खमन, रेसिपी तैयार है आपको, आपको टेंशन लेने की जरूरत, अगर पॉसिबल है तो आप बना के खाइए। और मंथली diet का पूरा गाइडेंस है, यानी इस महीने में आपको क्या क्या फॉलो करना है वो आपको मिलेगा वहां पे रेडीमेड, ठीक है।
वैसे वीडियो है, shloksakhi. आप जो भी लैंग्वेज सिलेक्ट करो ना, app is available in 3 language, तो तीनों लैंग्वेज में अवेलेबल है, उसके मीनिंग भी दिया गया है, इसका रिकॉर्डिंग भी आ जाएगा वहां पे थोड़े दिनों में, यानी कि आप सुन भी पाओगे और समझ भी पाओगे उसका मीनिंग। वीडियो है, ब्रेन एक्टिविटी में आपको हर रोज एक पजल मिलेगी, जैसे कि आज की पजल है 13 की औसत पाने के लिए 6, 16 और 8 में से कौन सी संख्या शामिल होनी चाहिए, उत्तर दिया गया है साइड में, लेकिन हम पूछेंगे कि आपने खुद से किया है, अगर किया है तो ठीक है, उसको डन कर दीजिए। और गर्भ सत्संग में अलग अलग स्क्रिप्चर रिलेटेड थिंग या तो भागवत सप्ताह के वीडियो आएंगे। आज आपको वीडियो देखना है भागवत सप्ताह का जो हमने रिकॉर्ड करवाए हुए हैं,
तो यहाँ पर बड़ा सुंदर मंगलाचरण।
तो वहां पे सत्संग रिलेटेड एक्टिविटी होगी। अगर आपको पीछे का कोई दिन का एक्टिविटी बाकी रह गया तो आप वो दिन सिलेक्ट कीजिए, उस दिन की एक्टिविटी आपको मिल जाएंगी। So previous 3 days are available. Even अगर आप मेनू में जाए, वहां पे टॉप कॉर्नर पे तीन हॉरिजॉन्टल लाइन, वहां जाके अगर आप गर्भ संस्कार इन्फो पे क्लिक करोगे ना तो वो आप पूरा फ्री सेगमेंट वाला डेटा आपको मिल जाएगा। बैक करके आप वापस आ सकते हो। यहाँ पे रिपोर्ट का ऑप्शन भी है, आज आपने कितनी एक्टिविटी की और IQ EQ PQ के हिसाब से आपने कितनी एक्टिविटी की, वो रिपोर्ट मिल जाएगा आपको। इवन आपको अगर रिमाइंडर सेट करना है अपने हिसाब से कि भाई ओके मुझे 2 बजे रिमाइंडर चाहिए कि मुझे आज कहानी पढ़नी है 2 बजे, तो आप रिमाइंडर भी सेट कर सकते हो। चेंज डे फंक्शनैलिटी वहां पे दी गई है, अगर गलती से गलत दिन डाल दिया तो आप चेंज डे कर सकते हो, लेकिन ये एक ही बार फंक्शनैलिटी यूज कर पाओगे आप, ठीक है। This is one time usable functionality, उसके बाद आप नहीं कर पाओगे। So make sure about that thing, आप कैलकुलेट करके सही करके ही डालिए, उसके बाद आप चेंज नहीं कर पाओगे। So this are the features of Garbhsanskar Guru application. As far as planners are concern, planners अगर ये कोर्स ले सकते हैं नहीं ले सकते, अगर मैं उसकी बात बताऊं तो प्लानर एडवांस में कोर्स को परचेस कर सकते हैं। Planners can purchase this course in advance, but उनको एक्चुअल एप्लीकेशन जो है ना वो pregnancy कंसीव करे उसके बाद चालू करना है। Let me just log in into planners account. जो लोग प्लानर्स है, प्लानर्स को क्या दिखेगा वहां पे, प्लानर्स को पेमेंट करने के बाद ये वाली स्क्रीन आएगी, नॉर्मल वाली, पेमेंट सक्सेसफुल वाली। जैसे ही आप वहां जाओगे आगे तो प्लानर्स को अपने गुणों की, आने वाले बच्चे के गुणों की यादी आपको देनी है। आपने सिलेक्ट कर दिया qualities. उसके बाद जैसे ही आप आगे जाओगे तो वहां पे एक वार्निंग आएगी आपको, यदि आप प्लानर्स हो तो आप निःशुल्क डैशबोर्ड तक पहुंचने के लिए नीचे दिए गए विकल्प में से नहीं का सिलेक्ट किए, और वहां पे लिखा हुआ है क्या आप अभी कोर्स शुरू करना चाहते हो, तो आपको ना सिलेक्ट करना है if you are planner, ठीक है। जैसे ही आप ना सिलेक्ट करोगे आप इमीडिएटली फ्री ऐप डैशबोर्ड में आ जाओगे, तो आप फ्री ऐप का इस्तेमाल कर पाओगे if you are a planner. जैसे ही आपको मालूम पड़ता है कि आपने कंसीव कर लिया, आपको टॉप कॉर्नर पे जो तीन हॉरिजॉन्टल लाइन दिखती है वहां पे जाना है और वहां जाके स्टार्ट your paid course का ऑप्शन है।
ये स्पेसिफिकली प्लानर्स के लिए मैं बता रहा हूं। प्लानर्स ऑफर का बेनिफिट लेके आज परचेस कर सकते हैं, लेकिन स्टार्ट your paid course पे जब तक क्लिक नहीं करोगे आपका पेड कोर्स चालू नहीं होगा, क्योंकि ये कोर्स जो है वो pregnancy के दिन के हिसाब से चलता है। तो जैसे ही आपको गुड न्यूज मिलती है आप स्टार्ट your paid course करें। Let me tell you, एक वार्निंग है यहाँ पे, जो प्लानर्स एडवांस में परचेस करते हैं, ये स्टार्ट your paid course वाला ऑप्शन आप एक ही बार यूज कर पाओगे। तो टेस्टिंग करने के लिए, डेमो करने के लिए आप मत यूज कीजिए। अगर आप परचेस करते हो तो गलती से भी मत कीजिए। जब कंसीव हो जाता है तब आप उसको क्लिक करके यहाँ पे आपकी pregnancy का दिन डालिए, उस दिन से आपका कोर्स चालू हो जाएगा। So this is for planners. So that's it as far as this particular application is concern. Hope it is clear to you. अगर आपको कोई डाउट है, hello, yeah am I audible now? अगर मेरी आवाज आ रही है, यहाँ पे थोड़ा नेटवर्क इश्यू आ गया था, अभी मेरी अगर आवाज आ रही है तो आप प्लीज चैट बॉक्स में यस टाइप कर दीजिए। Okay great. So that's it as far as you know this paid course is concern. So ये हो गया, प्लानर्स ऐप ले सकते हैं, pregnancy के किसी भी दिन आप ऐप शुरू कर सकते हो। बेसिक इंफॉर्मेशन पूरी फ्री है और 3 लैंग्वेज में अवेलेबल है, Hindi, Gujarati, English, and soon we are going to launch Marathi version of this particular application. So Prashant ji, अगर आप ऑनलाइन हो वहां पे,
Yes Hardik sir, I am here only.
या ओके ग्रेट। सो अगर कोई क्वेश्चन आया था वहां पे तो मैं जब समझा रहा था तब,
नहीं, मेजोरिटी क्वेश्चंस आपने ऑलरेडी कवर कर लिए थे। कूपन कोड के बारे में कुछ कंफ्यूजन है किसी को तो हम एक बार उससे वापस स्पष्ट कर लेते हैं। आज का कूपन कोड है G82,
yes G82
right? G capital में नहीं लिखना है, हमें स्मॉल में ही लिखना है।
स्मॉल में
और एक एप्लीकेशन परचेस करते समय एक ही कूपन कोड वैलिड रहेगा। अगर आपके पास कोई गिफ्ट कोड आया है जो विनर्स थे उन लोगों के पास, तो आप उस गिफ्ट कोड को ही यूज करिएगा, कूपन कोड को इस्तेमाल आप नहीं कर सकते। और अगर आपने ऑलरेडी एप्लीकेशन परचेस कर रखी
उनको भी कूपन कोड ही दिया गया है जी, वो कूपन कोड को उनको G82 use नहीं करना है, उनको ईमेल में जो विनर्स है उनको ईमेल में जो कूपन कोड मिला है उनको वही कूपन कोड यूज करना है।
है, यस, और एप्लीकेशन का चार्ज 5वें, 6ठे, 7वें महीने के हिसाब से अलग नहीं है, क्योंकि अगर मंथली चार्ज हम गिनने जाएंगे तो वो 1500-2000 से ऊपर ही जाने वाला है। इसलिए अभी फ्लैट 80% डिस्काउंट और उसमें भी 2% एडिशनल डिस्काउंट कर कर आपको अभी 82% में सभी के लिए कॉमन प्राइस कर रखा है। सो डिस्काउंट पर डिस्काउंट पॉसिबल नहीं हो सकता, आप सभी समझ सकते हैं। तो आपका 7वां महीना चल रहा है, 8वां महीना चल रहा है, उससे टाइम से कोई भी लेना देना नहीं है। एप्लीकेशन के कोर्स में
एक्चुअली यहाँ पे हमने क्या किया है, Let me tell you, अगर आप लेट शुरू करते हो ना, that doesn't mean you are late actually. हमने स्मार्टली टेक्नोलॉजी का यूज करके इसमें इतना स्मार्ट एप्लीकेशन बनाया है कि अगर आप लेट भी चालू कर रहे हो ना तो भी मैक्सिमम क्वालिटीज कवर हो जाए बच्चे की, उस हिसाब से आपको डेटा मिलेगा, वहां पे पर्सनलाइज कोर्स मिलेगा। So we are taking care of that particular thing. Even we have got many examples कि जो 8वां महीना खत्म हो गया हो और ऐप सब्सक्राइब किया हो। Yes Prashant ji,
Yes Hardik sir, अभी जस्ट आपका जब सेशन चल रहा था ना, तभी हमारे एक ऐप यूजर है मित्तल पटेल जी, उनका मैसेज आया। उनको 7th month पे डॉक्टर ने ये सलाह दी थी कि भाई आपको कॉम्प्लिकेशंस ज्यादा हैं और आपको 7 मंथ में प्री मैच्योर डिलीवरी करनी पड़ेगी और पॉसिबल है कि PICU भी करना पड़े। बट वो एप्लीकेशन यूज कर रहे थे, उन्हें इतना विश्वास था एप्लीकेशन के कोर्स पर कि कोई भी परेशानी नहीं होएगी, मैं इससे कंटिन्यू करूंगी, आराम से कंप्लीट होगा। और अभी उनका मैसेज आया baby के फोटोग्राफ के साथ कि 9 मंथ कंप्लीट होने के बाद मेरी डिलीवरी हुई है, कोई कॉम्प्लिकेशन जो भी थे वो सारे गायब हो गए, कहाँ कोर्स करते करते पता ना चला, डॉक्टर भी ताजुब में है और baby एकदम हेल्दी बॉर्न हुआ है, PICU की रिक्वायरमेंट भी नहीं पड़ी है। तो ऐसे चमत्कारिक अनुभव हमें हर दूसरे तीसरे दिन मिलते ही रहते हैं किसी ना किसी ऐप यूजर्स के तौर पर, क्योंकि एप्लीकेशन का कोर्स इस तरह से डिजाइन हुआ है कि जिसके द्वारा आपका समय पॉजिटिव बनता है। आप जितना ज्यादा खुश रहेंगे उतना ऑब्वियसली baby के ऊपर ज्यादा इफेक्ट आएगी। तो इस तरह से इस कोर्स को डिजाइन किया गया है। हार्दिक सर, काफी सारे फ्रेंड्स ने एप्लीकेशन का कोर्स सब्सक्राइब करना शुरू कर दिया है और ऑलमोस्ट मैं यहाँ पर देख पा रहा हूँ कि हमारी जो लिमिट है ये कोड यूज करने की वो कंप्लीट होने आ रही है।
50 की limit, yes it is about to close actually. 48 application हो चुके हैं।
Okay okay, hello sir, just let me know पूरे 9 मंथ के लिए ये 1260 है या पर मंथ?
Yes
प्रिया जी, ये पूरी pregnancy के लिए है, पर मंथ नहीं है। काफी लोग pregnancy के कोर्सेज पर मंथ या पर ट्राइमेस्टर के हिसाब से देते हैं और फिर वो चार्ज हो जाता है 10, 12, 15 हजार। यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं है सीन। हम यहाँ पर जो टेक्निकल कॉस्ट लग रहा है ना, बस उस टेक्निकल कॉस्ट के चार्ज में ही आपको एप्लीकेशन प्रोवाइड कर रहे हैं। इसलिए ये आपके करंट डे से लेकर डिलीवरी के दिन तक का सब कुछ आ गया। आपको बार बार इसके लिए और कोई पेमेंट बाद में करने की रिक्वायरमेंट नहीं रहेगी। जी
यस, जो विनर्स है उनके लिए ये 50 की लिमिट नहीं है, उनका कोड अलग है। ये जनरल जो कोड हमने दिया है G82, that is common, और वो 50 की लिमिट खत्म भी हो चुकी है। I can see that.
Ankita ji का जो क्वेश्चन है ना हार्दिक सर, मैं एक बार उसमें और क्लैरिटी करता हूँ कि विनर्स को अपना एप्लीकेशन कल रात तक में परचेस करना रहेगा। कल रात के बाद आपका कोड वैलिड नहीं होगा, जो आपका गिफ्ट कोड है वो, तो वो आपको कल रात तक में परचेस करना है।
या it is coupon code Prashant ji, not gift code, just a correction.
Okay, it's a coupon code, great great great.
सोनल जी, कूपन कोड है G82, गर्भ संस्कार का G small, capital नहीं, और 82% जो डिस्काउंट की फिगर है वो G82 है। आरती जी, आप इसे कूपन कोड में डालिए और कूपन कोड में डालने के बाद उसके नीचे गर्भ संस्कार payment click here to proceed ऐसा लिखा हुआ है, उस पर क्लिक करिए। अगर आप कूपन कोड के ऊपर वाले क्लिक here to proceed पर करेंगे तो वो नहीं होगा।
जी यस
ओके ग्रेट, आपको पता चल गया।
ओके। और अभी कूपन कोड नहीं चलेगा, मुझे लिमिट बढ़ानी पड़ेगी। एक्चुअली लिमिट एग्जॉस्ट हो चुकी है यहाँ पे।
ओके हार्दिक सर, तो हम एक काम करते हैं, काफी लोग बाकी हैं, मुझे व्हाट्सएप पर भी काफी लोगों के मैसेजेस आ रहे हैं, तो हम इसे और 50 के लिए बढ़ा दें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को बेनिफिट मिल सके।
That what I am doing right now and it is done.
okay
Yes, और 50 के लिए हमने बढ़ा दी है वहां पे लिमिट।
ग्रेट, तो अभी जिनका भी बाकी है वो सभी प्लान कर सकते हैं, फटाफट से आप एप्लीकेशन परचेस कर सकते हैं। प्लानर्स भी एप्लीकेशन परचेस कर लीजिए, because जैसे ही आप ये एप्लीकेशन लेते हैं तो आपका कोर्स कंफर्म हो जाता है। अभी आपको पेड सेगमेंट स्टार्ट नहीं करना है, कंसीव करने के बाद स्टार्ट करना है। तो एप्लीकेशन परचेस कर लेने के बाद आप हमसे फोन पर पर्सनली समझ लीजिएगा। वैसे तो हार्दिक सर ने ये पूरा समझा दिया, ये वीडियो भी यूट्यूब पर और फेसबुक पर अभी 2-3 दिन अवेलेबल होगा, तो आप वहां पर इसे वापस सुनकर भी अपना क्वेरी सॉल्व कर पाएंगे। अदरवाइज हम तो आपके पास हैं ही, तो इस तरह से आपकी यहाँ पर हेल्प हो जाएगी। यस, कोड यहाँ पर वापस अंजलि जी ने भी लिख दिया है।
अगर जूम के प्रशांत जी कोई अगर ऐप यूजर है यहाँ पे एग्जिस्टिंग, तो हम उनका रिव्यू लेना चाहेंगे। It is quite possible हमारे।
या डेफिनेटली, अगर हमारे बीच में कोई एप्लीकेशन यूजर्स है तो प्लीज आप अपना हैंड रेस करिए या आपका जो कमेंट है, आपका फीडबैक है वो शेयर करिए यहाँ पर। ओके डॉक्टर वंदिता जी, वंदिता जी अगर आप कंफर्टेबल हैं तो हम आपका माइक ऑन करें, तो आप अपना रिव्यू सबके संग अगर बोलकर शेयर कर पाएंगे तो ज्यादा बेटर रहेगा। अगर आप कंफर्टेबल है तो आप यस लिखकर भेजिए।
Yes Vandita ji, your mic is unmute, please बताइए।
Good afternoon everybody. बहुत ही अच्छी ऐप है और मैं इसको डेली यूज कर रही हूँ। मैंने जैसे आपने बताया सेशंस डिवाइड कर रखे हैं, सुबह का yoga और रात की प्रेयर, और बीच बीच में जैसे ही टाइम मिलता है I make sure कि मैं सारी 12 एक्टिविटीज जरूर करूँ, और बाय चांस अगर रह जाती है तो कल का मैं अगले दिन कर लेती हूँ। एंड एक और चीज है कि अगर ब्रेन एक्टिविटी है, मैं अपने फैमिली मेंबर्स वाले ग्रुप में भी डाल देती हूँ ताकि सारे मजे ले पाए उस चीज के। But yes, I make sure कि सब मैं खुद पहले आंसर करूँ एंड then आगे फॉरवर्ड कर पाऊँ ऐसे।
right,
और मुझे तो बहुत फायदा हो रहा है and it's very positive for my mind and for my baby.
गुड, Great great. और आप किस सेगमेंट में डॉक्टर के तौर पर काम कर रही हैं?
Thanks.
I am a dentist.
Okay, आप डेंटिस्ट हैं, तो आपका जो वर्किंग बैकग्राउंड है या उन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए भी आपको एप्लीकेशन का इस्तेमाल करने में टाइम की कोई किल्लत नहीं आती है ना, आराम से हो जाता है?
बहुत ही आराम से हो जाता है अगर मैंने पूरा स्केड्यूल बना रखा है कौन सी एप्लीकेशन कब करनी है। एंड यस, मैं डियर mom मेक श्योर करती हूँ अर्ली मॉर्निंग उठते ही देख लूँ, क्योंकि कई बार baby के मैसेजेस ऐसे होते हैं कि वो उसी टाइम करने पड़ते हैं।
यस <laughs>
कई बार ऐसे होता है कि baby बोलता है show me the flowers, say me good morning, ऐसे तो बहुत ही मजा आता है और दिन पूरा मोटिवेटेड जाता है उससे।
yes <laughs> बिल्कुल बिल्कुल। यस, वो एक दिन की बहुत पावरफुल शुरुआत होती है baby से बात कर कर, यही सभी मम्मास का कहना होता है। सो बिल्कुल आप वो ही एंजॉय कर रही हैं।
हाँ जी।
Great great, thank you so much Vandita ji, आपने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया। मैं काव्या जी को यहाँ पर अनम्यूट करना चाहूंगा। काव्या जी भी ऐप यूजर हैं। यस काव्या जी, आपको अनम्यूट किया है हमने। यस काव्या जी, आपका माइक अनम्यूट हो चुका है, आप बोल सकते हैं। I think Kavya जी की तरफ से कुछ कनेक्शन में इश्यू लग रहा है। हेमाली जी भी है हमारे साथ, मैं हेमाली जी को भी मीनवाइल अनम्यूट करता हूँ। यस हेमाली जी, हेमाली जी आपको भी हमने रिक्वेस्ट भेजी है। यस, डॉक्टर राधिका जी कह रही हैं कि उन्होंने एप्लीकेशन परचेस कर लिया है। कॉन्ग्रेचुलेशंस राधिका जी। अगेन हेमाली जी की तरफ से मैसेज तो आ चुका है, but she is not getting voice I think. तो
यस हेमाली जी, आप बोल सकती हैं।
हेलो।
या
हाँ, आपका वॉइस आ रहा है हेमाली जी, बोलिए।
हेलो। हाँ, मेरा ये दूसरे बच्चे के लिए प्लानिंग है। मुझे एक baby बॉय है 6 मंथ 6 इयर्स का, और अभी baby के लिए प्लान कर रहे हैं, baby गर्ल के लिए।
Okay, राइट,
और मैंने पहले बच्चे के लिए भी garbhsanskar की थी, लेकिन तभी मैं कॉलेज लाइफ में थी एज अ प्रोफेसर, तो मुझे थोड़ा टाइम मिलता था।
ओके
लेकिन अभी मैं फ्री हूँ तो पूरा एंजॉय कर रही हूँ। मैंने आपकी डिटेल्स में पूरी ऐप देख ली है और मैं हर रोज दोपहर को आपका ये करती हूँ, फिर शाम को फिर रिवाइज करती हूँ।
okay,
और मेरी 2 या 3 फ्रेंड्स है, उसे भी मैंने सजेस्ट किया कि ये ऐप में से आप डाउनलोड कर लो और देखो, बहुत अच्छा है और इसका इम्प्रूवमेंट भी अच्छा रहेगा। जो आपकी Health है, आपका baby का माइंड है, उस सब पर।
right right right.
और मुझे बहुत भी अच्छा लगता है। लेकिन अभी प्लानिंग और मेरे में थोड़ी कॉम्प्लिकेशन है कि मुझे लेफ्ट ओवरी में से जो है एग्स वो रिलीज नहीं हो रहा है, इसीलिए मैं अभी नहीं परचेज करना चाहती हूँ।
ओके ओके,
जब ये क्वेरी सोल्व हो जाए बाद में परचेज करना चाहती
बिल्कुल बिल्कुल प्रैक्टिकल बात है आपकी, क्योंकि वो चीज ऐसी है कि इसमें मेडिकल हिस्ट्री रहेगी आपकी प्रॉपर, तो उसमें थोड़ा टाइम लग सकता है। बट हम आपको सजेस्ट करेंगे कि आप garbhsamvad करना शुरू कर दीजिए।
हूँ। हाँ
दिन में एटलीस्ट 2-3 बार आप garbhsamvad करिए, और garbhsamvad में ये सेंटेंस आप जरूर बोलिएगा कि ओवरी में ऐसी कोई भी परेशानी नहीं है, बड़ा आसानी से कंसीव हो चुका है और मैं pregnancy का समय एंजॉय कर रही हूँ।
हाँ
ये बात आपको विजुलाइज करनी है, garbhsamvad में बार बार रिपीट करनी है। ऐसा करने से कंसीव करने में बहुत इजीनेस हो जाएगी। वो जो भी परेशानी है उसे मेडिकली तो ट्रीट कर ही रहे हैं आप, और फिजिकली भी आपका शरीर उस परेशानी को रिमूव करने के लिए तैयार होगा।
हाँ,
सो ऑल the best, और हम हमेशा आपके साथ हैं। कभी भी कोई भी क्वेरी हो तो आप एनी टाइम हमें कॉल कर कर बात कर सकती हैं। Thanks for your feedback, welcome.
okay, thank you so much sir, bye.
Yes, तो ये थे हमारे ऐप यूजर्स। इसके अलावा भी ढेर सारे ऐसे ऐप यूजर्स हैं जिनकी pregnancy कंप्लीट हो चुकी है। इनके फीडबैक वीडियोस वेबसाइट पर, यूट्यूब चैनल पर, इवन एप्लीकेशन के अंदर भी अवेलेबल है, तो आप इन्हें भी सुन सकते हैं ताकि आपको और क्लैरिटी आए कि ये छठे, सातवें, आठवें महीने में भी करना क्यों जरूरी है। लेट होना गुनाह नहीं है, पर लेट होने के बाद, जान जाने के बाद उसे छोड़ना या मिस करना, ये गलती का पछतावा हम कभी भी नहीं भूल पाते, राइट। तो ऐसी गलती ना हो जाए इसका हम हमेशा ध्यान रखेंगे, क्योंकि अब पता चल गया है। कल तक तो हमें नहीं पता था कि 80% ब्रेन अभी हो रहा है, राइट। पर अभी हमारे मन में क्लियर है, अभी जो टाइम बचा है उस टाइम में भी एक भी दिन, एक भी मिनट मिस ना हो, ये हमारी सबसे पहली जिम्मेदारी है। तो कल के जो प्रोग्राम के हमारे विनर्स थे उनका नाम भी हम यहाँ पर अभी अनाउंस कर देते हैं। धीरा शाह, स्नेहल जी, रामिया जी, रोशनी जी, धारा जी, आप सभी को भी आपके कोड, आपके जो प्राइजेस हैं वो आपके एप्लीकेशन, आपके ईमेल पर ऑलरेडी मिल चुके हैं। कल का होमवर्क क्या है, राइट। अब कंपटीशन नहीं है, अब होमवर्क है सिर्फ art and craft, best out of the waste and handmade decoratives. अगर ऐसी कोई चीजें आपने pregnancy के दरमियान बनाई है या आप बना सकते हैं तो इसे बनाइए और उसके फोटोग्राफ हमारे साथ ईमेल पर या व्हाट्सएप पर शेयर करिए कल सुबह 10 बजे से पहले। जिनकी जिनकी अच्छी अच्छी कलाकृतियां आएगी उन्हें हम कल के सेशन में शेयर करेंगे और उनके नाम भी अनाउंस करेंगे जिन्होंने बेस्ट बनाया होगा, राइट। ये कंपटीशन नहीं होगा, पर एक अच्छी एक्टिविटी है जो pregnancy के दरमियान हमें करनी है, तो इस हिसाब से हम इसे करेंगे।
कल का सेशन भी बिल्कुल मिस करने जैसा नहीं है। कल के सेशन में हम ढेर सारी क्रिएटिव चीजें करने वाले हैं। सबसे पहले हम मोस्ट इंपॉर्टेंट गर्भ संस्कार टिप्स डिस्कस करेंगे। ये हमारी फाइनल टिप्स होगी जिसके द्वारा आपको क्लियर हो जाएगा कि हमें ये करना है और ये तो नहीं ही करना है। गर्भ संस्कार पालन करते समय भी हमारा दृष्टिकोण क्या होना चाहिए, इसकी स्पष्टता हम आपको कल सिखाएंगे। एक क्वेश्चन आंसर राउंड होगा। वैसे तो आप सभी के प्रश्न इन 5 दिनों में कंप्लीट हो चुके हैं। अगर कोई क्वेश्चन रह जाता है तो आप हमें वो आज के दिन में व्हाट्सएप कर दीजिएगा, ताकि उन प्रश्नों का समाधान।
प्रशांत जी, यहाँ पे आपकी आवाज कट हो रही है। There is an issue in your audio. Hello, my voice is clear? मेरी आवाज अगर आ रही है तो आप चैट बॉक्स में यस टाइप करें। Okay great. So Prashant ji, कल के दिन के डिस्कशन, सो हम पूरा रिवीजन हम गर्भ संस्कार का कल करने वाले हैं, इंक्लूडिंग क्वेश्चन आंसर। अभी pregnancy के बाद जो जर्नी आपकी शुरू होगी ना, वो है parenting. तो parenting का गाइडेंस आपको कहाँ से सही गाइडेंस आपको मिलेगा, उसका भी हम डिस्कशन करेंगे। और कल होगा सेलिब्रेशन टाइम। नॉर्मली तो कोरोना जब से आया ना, तब से हम सेलिब्रेशन भूल गए हैं। सो कल जितने भी लोग जूम पे पार्टिसिपेट करने वाले हैं, उनको हम रिक्वेस्ट करेंगे कि वो ट्रेडिशनल वेयर लेके आए और साथ ट्रेडिशनल वेयर में आए और साथ में पूजा थाली और कोई स्वीट साथ में रखे। कल हम गर्भ संस्कार में पूजा विधि कैसे करी जाती है उसका भी हम प्रैक्टिकल करेंगे और वो भी हम ऑनलाइन सेलिब्रेट करेंगे। So these are the things that we are going to discuss tomorrow. So hope that is clear and we'll see you tomorrow sharp on 2. Till then, happygarbhsanskar.